Hello Friends, APNA KITCHEN में आपका स्वागत है। आज मैं बहुत ही टेस्टी परवल बनाने का एकदम नया अलग तरीका शेयर करने वाली हूँ जो आपने पहले कभी नहीं बनाई होगी। तो इसके लिए मैं यहाँ पे ढाई सौ ग्राम परवल ली हूँ और परवल को देखिए ऐसे छील लेंगे। तो इनको पूरी तरह से नहीं छीलना है, ऐसे थोड़ी थोड़ी दूरी पर छील करके इनके दोनों किनारे ऐसे कट करके हटा लेंगे। ये देखिए, इसी तरह से मैं एक परवल और आपको छील करके दिखा देती हूँ। इनको पूरी तरह से नहीं छीलना है, इनका छिलका पूरी तरह से नहीं हटाना है। ऐसे थोड़ी थोड़ी दूरी पर छील करके इनके दोनों किनारे कट करके हटा लेंगे। इसी तरह से सभी परवल को छील करके तैयार कर लेंगे। तो सभी परवल को छील लिए, अब हम इनको अच्छे से धो लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इनको अच्छे से धो करके रख ली। अब हम इनको अच्छे से पोंछ लेंगे क्योंकि धुलने के बाद इस पर काफ़ी सारा पानी है। तो इनको एक सूती कपड़ा से अच्छे से पोंछ लेंगे ताकि परवल बिल्कुल अच्छे से ड्राई हो जाए। तो किसी भी किचन टॉवल या फिर सूती कपड़ा या फिर टिश्यू पेपर से इनको अच्छे से पोंछ लीजिए, बस इन पर पानी नहीं रहना चाहिए। तो देखिए फ्रेंड्स, परवल बिल्कुल अच्छे से ड्राई हो गए हैं। तो अब हम इनको इकट्ठा कर लेते हैं एक प्लेट में। तो देखिए फ्रेंड्स, सभी परवल बिल्कुल अच्छे से ड्राई हो गए हैं। तो चलिए अब हम इनको कट कर लेते हैं। तो एक परवल ऐसे हाथ में लेंगे और इनके पहले दो भाग करेंगे इस तरह से। अब हम क्या करेंगे, एक भाग को ऐसे उल्टा करके और चाकू से ऐसे पतले पतले स्लाइस करेंगे। ऊपर थोड़ा सा छोड़ देंगे, पूरी तरह से इनको कट नहीं करना है। ऊपर से भी ऊपर थोड़ा सा छोड़ करके ऐसे पतला पतला स्लाइस कर लेंगे। ऊपर का भाग जुड़ा होना चाहिए। ये बहुत ईजिली कट हो जाते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, तो इसी तरह से सभी परवल को कट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, सभी परवल को कट करके तैयार कर लिए। अब हम इनको मैरिनेट करेंगे। इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। तो हल्दी पाउडर को ऐसे स्प्रेड करके डालें। आधा छोटा चम्मच नमक, नमक को भी ऐसे फैला करके ही डालें। अब इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ऐसे हाथों के हेल्प से नमक हल्दी को अच्छे से परवल पर लगा लीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, नमक और हल्दी को अच्छे से मैंने लगा लिया हर एक परवल के पीसेस पर। अब हम इनको दो मिनट तक साइड में रख देंगे मैरिनेट होने के लिए। तो चलिए तब तक हम मसाले तैयार कर लेते हैं। एक मिक्सर ग्राइंडर के जार में डालेंगे एक चम्मच जीरा, एक छोटा चम्मच धनिया, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च, छः से सात छीली हुई लहसुन की कलियाँ, एक इंच दालचीनी, दो छोटी इलायची, दो लौंग, चार हरी मिर्च। हरी मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा, कम या ज़्यादा। आधा इंच अदरक, एक रफली चॉप किया हुआ प्याज मीडियम साइज़ का और एक रफली चॉप किया हुआ टमाटर मीडियम साइज़ का। थोड़ा सा पानी डाल करके मसालों को पीस लेंगे और एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मसाले पीस चुके हैं और एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार है। तो चलिए मसालों को अभी साइड में रखते हैं और परवल चेक कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, दो मिनट हो गए मुझे इनको रखे हुए मैरिनेशन के लिए और आप देख सकते हैं परवल कितने अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। इनमें से काफ़ी पानी रिलीज हुआ है। ये देखिए हाथों पर भी लग रहा है। तो नमक की वजह से काफ़ी पानी रिलीज होता है और परवल अच्छे से सॉफ्ट हो जाते हैं। तो चलिए इनको फ्राई कर लेते हैं। तो चूल्हे पर रख देंगे एक पैन, गैस ऑन करके इसमें डालेंगे दो चम्मच तेल। तो मैं सरसों के तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ, लेकिन आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं जो आप खाते हो, जो आपको पसंद हो। तेल को ऐसे पैन में फैला लेंगे और इनको अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल गर्म होते ही इसमें एक एक करके सभी मैरिनेट किए हुए परवल डाल देंगे।
तो सभी परवल डालने के बाद इनको एक बार ऐसे हल्के हाथों से रोटेट कर लेंगे ताकि चारों तरफ तेल अच्छे से लग जाए परवल पर, और एक तरफ से इनको दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पर फ्राई होने देंगे। तो देखिए फ्रेंड, दो मिनट हो गए मुझे इनको एक तरफ से रखे हुए। इनको हल्का सा और ऐसे रोटेट कर लेंगे और अब हम इनको पलट लेंगे दूसरी तरफ। तो ऐसे एक एक करके सभी परवल को पलट लीजिए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा कलर आया है, बहुत ही अच्छा गोल्डन ब्राउन हो गया है परवल। तो बिल्कुल ऐसा ही कलर हमें चाहिए। तो सभी परवल को पलट लिए। आप चाहें तो यहाँ पर दो चम्मच तेल और डाल सकते हैं, लेकिन हम इसमें ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं करेंगे। इतना ही तेल से दोनों तरफ हम परवल को फ्राई करेंगे। तो देखिए फ्रेंड, दो मिनट और हो गए मुझे इनको दूसरी तरफ रखे हुए और ये दोनों तरफ से बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गए हैं। बीच बीच में मैं पैन को ऐसे हिलाते रह रही थी ताकि परवल अच्छे से फ्राई हो, नीचे एक ही तरफ से जले नहीं। तो मैं आपको पलट करके दिखा देती हूँ सभी परवल को। ये देखिए, बहुत ही अच्छा कलर आया है और परवल बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो बस हमें इतना ही चाहिए, इससे ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, नहीं तो परवल जल जाएंगे और इनका टेस्ट भी ख़राब हो जाएगा। तो देखिए सभी परवल फ्राई हो गए हैं। तो अभी इनको साइड में रखेंगे। अब चूल्हे पर कढ़ाई रख देंगे, गैस ऑन करके इसमें डालेंगे दो बड़ा चम्मच तेल और, और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। आप चाहे तो जिसमें परवल को फ्राई किए हैं ना उसी बर्तन में बना सकते हैं, लेकिन आपको एकदम क्लियर दिखाई दे इसलिए मैं दो बर्तन का इस्तेमाल की हूँ। तेल गर्म होते ही इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच जीरा और एक पिंच हींग। ये डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा है और इससे टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है। जैसे दोनों हल्का सा फ्राई हो जाते हैं, हम इसमें पीसे हुए मसाले डाल देंगे जो हम लोग पीस करके रखे थे। जार में आधा कप पानी डाल करके क्लीन करते हुए इसी में ऐड कर लेंगे। साथ ही में डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। तो हल्दी कम ही डालें क्योंकि हमने पहले भी इस्तेमाल किया हल्दी का। और आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये तीखा कम होता है और इससे कलर बहुत अच्छा आता है। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। तो मसालों के हिसाब से स्वाद के अनुसार नमक डालिएगा क्योंकि हम लोग परवल में हल्दी और नमक का इस्तेमाल किए हैं, तो यहाँ पे नमक और हल्दी ध्यान से डालें। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम टू लो रखेंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पर इनको ढक करके चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे। बीच बीच में ढक्कन हटा करके चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे, जिससे कि मसाले चारों तरफ अच्छे से कुक हों। तो देखिए फ्रेंड, चार से पाँच मिनट हो गए मुझे इनको पकाते हुए मीडियम टू लो फ्लेम पर, और आप देख सकते हैं मसालों से तेल सेपरेट हो रहे हैं, मसाले बहुत ही अच्छे से कुक हो गए हैं। तो इनको एक बार और अच्छे से चला लेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे फ्राई किए हुए परवल और परवल को अच्छे से मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे। अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम एकदम लो रखेंगे। लो फ्लेम पर इनको ढक करके तीन से चार मिनट तक पकाएंगे। बीच बीच में एक से दो बार ढक्कन हटा करके चलाते भी रहेंगे, जिससे कि परवल नीचे एक ही तरफ से जले नहीं। तो तीन से चार मिनट हो गए मुझे इनको लो फ्लेम पर पकाते हुए। अब हम इसमें डाल देंगे एक मुट्ठी बारीक कटा हुआ हरा धनिया और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हल्के हाथों से ऐसे मिलाइएगा, नहीं तो परवल टूटने लगेंगे और लच्छे अलग हो जाएंगे। तो हरा धनिया को अच्छे से मैंने मिला लिया है। अब हम फिर से ढक करके लो फ्लेम पर दो मिनट तक पका लेंगे, जिससे कि हरा धनिया का फ्लेवर सब्जी के अंदर अच्छे से चला जाएगा।
तो दो मिनट और हो गए मुझे इनको लो फ्लेम पर पकाते हुए और हमारी बहुत ही टेस्टी परवल की एकदम नए तरीके की चटपटी सी रेसिपी बन के रेडी है एकदम आसान तरीके से। तो चलिए अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और निकाल लेंगे इनको एक सर्विंग बाउल में। तो फ्रेंड्स, आप इसे रोटी, पराठा या फिर दाल चावल के साथ गर्मा गर्म सर्व करिए, बहुत ज़्यादा डिलीशियस लगती है। तो मैं इसे परवल की लच्छे वाली चटपटी सब्जी का नाम दी हूँ, आप इसे क्या नाम देना चाहते हैं मुझे कमेंट में लिख करके ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स, परवल की लच्छे वाली ये सब्जी बना करके एक बार ज़रूर देखिएगा, बार बार आप ऐसे ही परवल बनाना पसंद करेंगे। आपको और आपके फैमिली को ये बहुत पसंद आएगा। रेसिपी को ट्राई करें, पसंद आने पर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।